सत्ताईस इंच लंबाई है, चेस्ट है चौंतीस इंच और बाजू है बाईस इंच। ये जो हमारे पास टी शर्ट है ये ऊनी टी शर्ट है। ये हमारे पास बैक है और ये इसका फ्रंट है। बैक और फ्रंट दोनों एक साथ ही कटिंग करेंगे। तो चलिए सबसे पहले सत्ताईस इंच लंबाई पर एक निशान लगाना है, यहाँ पर सत्ताईस लगाना है और यहाँ पर सत्ताईस लगाना है। अब इन दोनों निशानों को मिला देना है। इसके बाद दोस्तों अब जो हमारी इस टी शर्ट की चेस्ट है वो है चौंतीस इंच और चौंतीस का जो एक चौथाई है वो बैठेगा साढ़े आठ इंच और साढ़े आठ के बाद आधा इंच और हमें ऊपर डाउन करना है चेस्ट के हिसाब से। ये जो आर्म होल होता है बाजू का, इसके लिए हमें आठ पर निशान लगाकर सीधे सीधे निशान लगा देना है। अब यहाँ से एक चौथाई चेस्ट का साढ़े आठ, ऐसे ही बिल्कुल ऊपर साढ़े आठ, दोनों निशानों को हल्की सी शेप देकर मिला देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ से जो हमने निशान लगाया है, पौन इंच बाहर की तरफ एक निशान लगाना है लूज के लिए, जिसमें टी शर्ट में लूज दी जाएगी वो इसी में हम शेप दे देंगे। अब चलिए सबसे पहले नीचे साढ़े आठ इंच पर निशान लगाएंगे और पौन इंच बाहर की तरफ निशान लगाएंगे। अब इन दोनों निशानों को शेप पट्टी से हल्की शेप में मिला देंगे। चाहे तो शेप अगर नहीं भी दोगे तो भी चल जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। यहाँ से आधा इंच पॉइंट गिराना है और ये जो हाला होता है टी शर्ट का फ्रंट का, ये साढ़े तीन इंच नीचे की तरफ रखना है और तीन इंच चौड़ा रखना है और इसमें शेप दे देनी है इस तरीके से। तो मैंने कहा आपसे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि टी शर्ट का जो हाला होता है, उस हाले पर जो राउंड नेक टी शर्ट होती है उस पर जो रिब चढ़ाई जाती है वो कितने इंच लंबी हाले के हिसाब से होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पर आप नए हो तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ से हमारा फ्रंट कटकर तैयार हो गया है। हल्की सी इसमें गहराई देते हैं फ्रंट में। इसके बाद दोस्तों अब हम करेंगे बैक की कटिंग, यानी बैक का जो हाला होता है उसके लिए भी तीन इंच चौड़ाई का निशान लगाएंगे और पौन इंच नीचे की तरफ गहराई पर निशान लगाएंगे। अब इस निशान को थोड़ा घुमाकर शेप में काट देंगे। यहाँ से हमारी बैक भी कटकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों अब हम करेंगे बाजू की कटिंग। ये हमारे पास सामना हो गया है और ये हमारे पास बैक हो गई है।
अब ये जो हमारे पास कपड़ा है, इस कपड़े को डबल फोल्ड लेयर में बिछाना है इस तरीके से। और अब हमें 22 इंच पर एक निशान लगाना है। ऊपर से बिल्कुल पूरा ही 22 इंच आ रहा है इसी तरीके से। जो हमारे पास चेस्ट थी वो थी चौंतीस इंच, तो उसके लिए साढ़े आठ इंच पर निशान लगाना है। अब जो हमारी बाजू की आस्तीन रहेगी वो रहेगी दस इंच तैयार, इसलिए हमें साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है। अब इन दोनों निशानों को हल्की शेप में निशान लगा देना है। अब दोस्तों ऊपर से ढाई इंच पर मार्क करके शेप देनी है। इसके बाद इस बाजू की कटिंग कर देंगे और इसी तरीके से मार्क करके दूसरी बाजू की भी कटिंग कर लेंगे, या फिर दूसरे कपड़े पर इस बाजू को फैलाकर कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों ये हमारे पास बाजू कट कर तैयार हो गई है। अब जो हम कटिंग करेंगे वो करेंगे रिब की। रिब की जो कटिंग करेंगे उस रिब का जो कपड़ा होना चाहिए वो आधा होना चाहिए। तो सवा दो इंच चौड़ी रिब लेंगे और ध्यान रहे हाला अगर हमारे पास टी शर्ट का अट्ठारह इंची है तो सत्रह इंच की रिब लेंगे और हाला सत्रह इंच है तो सोलह इंच की रिब लेंगे। तो यहाँ से इस रिब की सवा दो इंच चौड़ी कटिंग कर लेंगे और हमारे पास इस टी शर्ट का हाला है अट्ठारह इंच, तो इसलिए हम साढ़े आठ यानी सत्रह इंच पर निशान लगाकर इसकी कटिंग कर देंगे।